Hello friends, welcome to Jharkhand Pariksha. 10,000 MCQ में अभी आर्ट्स एंड कल्चर, झारखंड का आर्ट्स एंड कल्चर चल रहा है और ये जो है ये लेक्चर नंबर थ्री है, ये लेक्चर नंबर थ्री है। इसके पहले हम लोगों ने जनजाति का इंट्रोडक्शन, संथाल ट्राइब ये कंप्लीट किया है और इस लेक्चर में हम लोग कंप्लीट करेंगे उरांव जनजाति। ओके, उरांव जनजाति, इसका बाइलिंगुअल टेस्ट एप्लीकेशन में अवेलेबल है, आप चाहे तो अटेम्प्ट कर सकते हैं। ओके, और जो कंसेप्चुअल क्लास है वो पूरी तरह से पेड है, वो भी एप्लीकेशन में अवेलेबल है। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं हम लोग। क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन, झारखंड में दूसरी सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है? ओके, एक मिनट मैं चेक कर ले रहा हूँ सब कुछ, ये ठीक है। ओके, तो यहाँ पर दूसरी सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति की बात हो रही है। देखिए क्वेश्चन का आंसर जो है वो तो इजी है, लेकिन क्वेश्चन के साथ में आपको जो बत-, बताया जा रहा है वो आपको याद करना है। जैसे कि अगर भारत की बात की जाए तो भारत में नंबर एक पे, देखिए अभी के अकॉर्डिंग अगर आप देखेंगे तो गोंड आ जाएगा, लेकिन आपको देखना है 2011 सेंसस के अनुसार। ओके, तो उस समय नंबर एक पे जो है भील का पोजीशन है, ठीक है। फिर नंबर दो पे है गोंड, नंबर दो पे है गोंड, तीसरा पे है संथाल और चौथा पे है उरांव जनजाति, चौथा पे है उरांव, उरांव जनजाति। लेकिन वही चीज अगर हम लोग झारखंड की बात करें तो झारखंड में क्या हो जाएगा, झारखंड में जो है नंबर एक पे है संथाल, ओके, नंबर दो पे है उरांव, नंबर तीन पे मुंडा, नंबर चार पे हो जनजाति। ओके, तो ये आपको रैंक पता होना चाहिए। और झारखंड में जनजातियों की जो जनसंख्या है वो टोटल पॉपुलेशन का कितना है, 26.20% ये है। लेकिन वही भारत की बात की जाए तो भारत में जो जनजातियों की जनसंख्या है पूरे जनसंख्या का 8.6% है। ओके, 8.6% है। अब ये जो कंपेयर आप करेंगे, झारखंड में जो जनजाति है वो भारत की जनजाति का, भारत के टोटल पॉपुलेशन का नहीं, भारत की जनजाति का कितना है, 8.3%, ठीक है, 8.3% है। तो ये फिगर आपको याद होना चाहिए। प्लस ये जो मैंने लिखा संथाल, उरांव, मुंडा हो, साथ में यहाँ पर आप ऐड कर दीजिए खड़िया, तो अगर आप इन सबको काउंट करेंगे तो झारखंड में जितनी भी जनजाति है ये 75% कवर कर लेती है। ओके, 75% यही जो पांच ट्राइब है यही कवर कर लेती है, बाकी सब में जो 25 है वो बाकी सब में आती है। ओके, तो यहाँ पर जो दूसरी सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति है झारखंड की बात हो रही है, तो झारखंड में उरांव है, पहला संथाल है। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट है झारखंड में उरांव जनजाति का आगमन किस क्षेत्र से हुआ है? तो यहाँ पर देखिए ये झारखंड है, तो झारखंड में मुंडाओं का आगमन हो चुका था। मुंडा जो आते हैं इस रास्ते से होकर आते हैं और इस क्षेत्र में रहना शुरू करते हैं। ओके, यहाँ पर असुरों का पहले वास होता है, असुरों को जो है ये हटा देते हैं, फिर ये रहना शुरू करते हैं। अब क्या है कि बहुत समय के बाद उरांव का आगमन होता है, दक्षिण भारत से होता है, विंध्याचल श्रेणी के पर्वत को पार करके ये रोहतासगढ़ तक पहुंचते हैं। रोहतासगढ़ पहुंचने के बाद ये कुछ समय यहाँ बिताते हैं, लेकिन मुस्लिम आक्रमणकारियों के कारण इनका पलायन होने लगता है। तो इसमें से एक भाग जो है ये गंगा नदी के किनारे किनारे पहुंच गंगा नदी के किनारे किनारे चलकर ये राजमहल क्षेत्र में पहुंच जाती है, इसको बोलते हैं पहाड़िया जनजाति। ओके, और दूसरा जो भाग है ये मुंडा जनजाति के द्वारा बनाए गए रास्ते से चलती है और पहुंच जाती है उसी क्षेत्र में जहां मुंडा जनजाति स्टार्टिंग में रह रही है। ओके, तो शुरुआत में क्या होता है, दोनों में जो है संघर्ष होता है, फिर दोस्ती होती है, फिर संघर्ष हो जाता है, और लास्ट में जब संघर्ष होता है तो उसी समय मुंडा से कुछ लोग जो हैं ये दक्षिण की ओर चले जाते हैं और ये कोल्हान क्षेत्र में हो जनजाति का जो आप निवास देखते हैं वो इसी कारण है, इसी के कारण है ना। तो हो जनजाति खुद को मुंडा जनजाति के ही वंशज मानते हैं। ओके, उन वो जो है खुद को मुंडा जनजाति के ही पार्ट में समझते हैं। ओके, तो क्यों हुआ ये अलग, ये आप समझ सकते हैं यहाँ से उरांव जनजाति के आगमन के बाद हुआ। ओके, तो उरांव जनजाति का जो आगमन हुआ है ये कैसे हुआ है, दक्षिण भारत से हुआ है। ये जो सप्त सैंधव प्रदेश है ये क्या है, जो सतलज, ब्यास, रावी, चनाब, झेलम वाला जो क्षेत्र है उसी को बोलते हैं सप्त सैंधव प्रदेश, सात नदियों का जो क्षेत्र है। ओके, सिंधु और सरस्वती को ऐड कर दीजिए, हो जाएगा सात नदी। इसका आंसर ऑप्शन बी दक्षिण भारत हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है उरांव जनजाति का झारखंड, उरांव जनजाति का निवास झारखंड के किस क्षेत्र में सर्वाधिक है? ओके, अब यहीं पर आप इस चीज को देखिए कि जब ये आ रहे हैं तो यहाँ पर रोहतासगढ़ के पास इनका जमाव है, बहुत समय तक ये रहते हैं। बहुत समय के रह, बहुत समय तक रहने के बाद क्या होता है कि इनका पलायन होने लगता है। तो ये क्या करते हैं, उसी रास्ता से छोटा नागपुर पहुंचते हैं जिस रास्ता से मुंडाओं का यूज हुआ था, जिस रास्ता का यूज मुंडाओं ने किया था, मतलब मुंडाओं के द्वारा जो रास्ता बनाया जा चुका है, तो उसी रास्ता का इस्तेमाल उरांव जनजाति करते हैं। अब क्या है कि इसी दौरान इस क्षेत्र में कुछ मुंडा, ये उरांव जनजाति बस गए और कुछ जो है इस क्षेत्र में बस गए। तो ज्यादातर जो आपको देखने को मिलेगा इसी क्षेत्र में मिलेगा उरांव जनजाति, है ना। अगर इसी में किसी एक प्रमंडल को चूज करना हो तो सबसे ज्यादा जो है साउथ छोटा नागपुर। ओके, सबसे ज्यादा साउथ छोटा नागपुर। अब इसके बाद पलामू प्रमंडल, ठीक है। तो ये दो कम से कम आप याद रखेंगे, और क्यों ऐसा हुआ यहीं से आपको समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन डी है इसका आंसर। नेक्स्ट, उरांव जनजाति की जो भाषा उसको क्या बोलते हैं? देखिए उरांव जनजाति की जो भाषा है, यहाँ देखिए कि ये जो उरांव जनजाति ये साउथ से आए हैं, ठीक ना, ये जो है ये साउथ के क्षेत्र से आए हैं। तो साउथ में जो कन्नड़ भाषा है या साउथ की जो भाषा है वो द्रविड़ भाषा परिवार में आती है। ओके, तो इसीलिए उरांव की जो भाषा है उसको कुड़ुक बोलते हैं, और ये कुड़ुक भी द्रविड़ भाषा परिवार से संबंधित है। इस भाषा को क्या बोलते हैं, कुड़ुक बोलते हैं। और कुड़ुक का मतलब क्या होता है, मनुष्य, मानव, ये इसका मतलब होता है। अब यहाँ पर सवाल उठता है प्रजाति दृष्टि से ये किस ग्रुप में आते हैं, प्रजातीय दृष्टि से किस ग्रुप में आते हैं। किसी ने मैसेज करके डाउट पूछा था कि ये उरांव जनजाति प्रोटोस्ट्रोलॉइड में आते हैं, द्रविड़ में आते हैं या ऑस्ट्रोलॉइड में आते हैं। देखिए मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था कि बहुत सारा बहुत सारा क्लासिफिकेशन है, अलग अलग मानव शास्त्री ने अलग अलग क्लासिफिकेशन किया है। जैसे बी एस गुहा है, एस सी रॉय का भी कुछ क्लासिफिकेशन है, ओके, रिजले का कुछ क्लासिफिकेशन, मजुमदार का है, तो अलग अलग क्लासिफिकेशन है। अब क्या है कि कुछ लोगों ने जैसे कि प्रोटोस्ट्रोलॉइड है, ओके, प्रोटोस्ट्रोलॉइड है, मंगलोइड है, इस तरह से है, उसमें द्रविडियन शामिल नहीं किया है। कुछ लोगों ने द्रविडियन शामिल ना करके क्या शामिल किया, प्री द्रविडियन शामिल किया, फिर ऑस्ट्रोलॉइड किया, ऐसे अलग अलग मिलेगा। अब सोचिए जिसमें द्रविडियन नहीं है तो वो क्या करेगा, वो प्रोटोस्ट्रोलॉइड में एडजस्ट करेगा, जिसमें द्रविडियन है तो उसमें डिवाइड कर दिया गया, तो अलग अलग क्लासिफिकेशन है। तो सबसे ज्यादा जो कॉमन आपको देखने को मिलेगा वो उरांव जनजाति के लिए द्रविड़ मिलेगा। ओके, प्रजातीय दृष्टि से भी द्रविड़ मिलेगा, प्रोटो ऑस्ट्रोलॉइड और ऑस्ट्रोलॉइड जो हो गया ये भी मिलेगा, लेकिन अलग अलग जो है आप देखेंगे रेफरेंस अलग अलग मानव शास्त्री जो है उनके अनुसार। ओके, लेकिन बहुत सारे मानव शास्त्रियों ने ट्राइब्स का क्लासिफिकेशन किया है, रेशियल क्लासिफिकेशन किया है। और आप देखेंगे कि जैसे कि द्रविड़, अगर मैंने यहाँ बोल दिया द्रविड़, बहुत सारी किताबों में आप देखेंगे द्रविड़, लेकिन किसी एक आदमी का रेफरेंस लेंगे, जैसे कि बी एस गुहा का रेफरेंस लेंगे तो इन्होंने द्रविड़ जो है रखा ही नहीं है, इन्होंने अपने कैटेगरी में द्रविड़ रखा ही नहीं है, तो द्रविड़ कैसे हो सकता है। ओके, लेकिन दूसरे का अगर आप देखेंगे द्रविड़ मिल जाएगा आपको, और प्री द्रविड़ प्री द्रविड़ियन मिल जाएगा, तो ऐसे करके ये बटा हुआ है। तो ज्यादातर जो देखने को मिलता है वो द्रविड़ ही मिलता है। ओके, यहाँ पर इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, जो कि भाषा भी है, तो भाषाई और प्रजाति दृष्टि से ये उरांव से संबंधित है। ओके, नेक्स्ट है शरद चंद्र रॉय के अनुसार उरांव जनजाति के कितने गोत्र पाए जाते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए, अगर यहाँ पर रेफरेंस दे दिया जाए तो एस सी रॉय जो है ये मानव शास्त्री रहे, इन्होंने मुंडा, बिरहोड़, उरांव जनजाति है ना, इन पर बहुत ही ज़्यादा रिसर्च किया है और इनके अनुसार इनके अनुसार जनजातियों का, उरांव जनजाति का जो गोत्र है, ओके, वो कितना है, 68 है, टोटल 68 गोत्र है। इसको क्या बोलते हैं उरांव में, इसको किल्ली बोलते हैं। अब ध्यान देने वाली बात है कि ये जो 68 गोत्र है इसमें से 14 गोत्र ही है जिसकी जनसंख्या काफी ज्यादा है, बाकी बहुत ही कम है, कुछ तो ना के बराबर है। ओके, तो यहाँ पर आप याद रखिएगा कि 68 एस सी रॉय के द्वारा और मेनली 14 है जिनकी जनसंख्या ज्यादा है। इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट है, उरांव जनजाति में सर्वाधिक प्रचलित विवाह कौन सा है। विवाह आपको काफी अच्छे से समझाया गया, अलग चैप्टर में समझाया गया था कितने तरह का विवाह होता है। ओके, उसका नाम अलग-अलग ट्राइब में अलग-अलग देखने को मिलेगा। क्लियर। अब देखिए यहाँ पर सांगा विवाह है, तो ये क्या होता है सांगा विवाह, एक मिनट मैं यहाँ पर एक बार रिकॉर्डिंग क्या है ना कि चेक करना पड़ता है, ठीक है। गलती से मैंने म्यूट तो प्रेस नहीं कर दिया है ना, ओके। देखिए मैं बता रहा था कि विवाह के बारे में, तो उरांव जनजाति में जो विवाह होता है सब ट्राइब में एक फेमस मैरिज है जिसको आपको याद रखना चाहिए। जैसे कि हम लोगों ने अभी संथाल पढ़ा है, तो संथाल में जो फेमस विवाह है उसको बोलते हैं किरिंग बापला या सादाई बापला। लेकिन आप ये ध्यान दीजिए कि जो क्रय विवाह होता है, जो कि अरेंज मैरिज का ही टाइप है, यही सब में फेमस देखने को मिलेगा। नाम अलग अलग है, जैसे संथाल में आपने देखा किरिंग, सदाई, वहीं आप उरांव में देखेंगे तो ये क्या मिल जाएगा, आयोजित मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा, आयोजित मिल जाएगा। ओके, इस चीज का ध्यान रखना है। सेवा, विधवा, ये सब अलग अलग कैटेगरी है। विधवा में क्या होता है, वधु मूल्य नहीं लिया जाता है, वधु मूल्य जो है नहीं लिया जाता है। ओके, अच्छा, वधु मूल्य जो है, वधु मूल्य इसको उरांव जनजाति में क्या कहते हैं, वधु मूल्य को उरांव जनजाति में डाली कहते हैं। और कोरवा में वधु मूल्य नहीं पाया जाता है, कोरवा में वधु मूल्य नहीं पाया जाता है। उरांव में वधु मूल्य को डाली बोलते हैं और संथाल में वधु मूल्य को पोन बोलते हैं। ये जो पोन है ये सभी ट्राइब में कॉमन देखने को मिलेगा। अगर डाली नहीं है, ऑप्शन में पोन है, तो आप पोन क्लिक कर दीजिए, मतलब टिक कर दीजिए। ओके, तो पोन जो है ये कॉमन है। पोन के अलावा अगर कोई नाम है तो वो आपको याद रखना होगा। यहाँ पर ऑप्शन सी आयोजित विवाह हो जाएगा। नेक्स्ट है, उरांव जनजाति में सहिया चयन समारोह का आयोजन कितने समय के अंतराल पर किया जाता है। देखिए एक जो रिश्ता होता है, ओके, एक जो रिश्ता होता है, मान लीजिए बाई ब्लड है, बाई ब्लड है। अब बाई ब्लड क्या हो सकता है, भाई बहन है, ओके, या कुछ भी माता पिता है, है ना, ये सब क्या है, बाई ब्लड रिश्ता है। ओके, बाई ब्लड है मतलब आपका जन्म हुआ और वो रिश्ता बन गया। लेकिन कुछ रिश्ते होते हैं जिसको कृत्रिम रूप से बनाना पड़ता है। ओके, जैसे कि हस्बैंड वाइफ का जो रिश्ता है, जैसे कि हस्बैंड वाइफ का जो रिश्ता है, तो ये क्या है, कृत्रिम है, ये नेचुरल नहीं है, यहाँ पर एक प्रोसेस से बनाया गया है। उसी तरह से उरांव जनजाति में एक प्रोसेस है जिसको बोलते हैं सहियारो प्रथा। क्या बोलते हैं इसको, सहियारो प्रथा। ओके, जिस तरह से विवाह होता है पति पत्नी के लिए, उसी तरह से दोस्तों के बीच में या सहेलियों के बीच में सहियारो प्रथा होता है। तो सहियारो प्रथा क्या है, ये एक प्रोसेस है, ये एक आप कह सकते हैं कि सिस्टम है जिसके थ्रू रिश्ता बनाया जाता है, कृत्रिम रिश्ता। और इस रिश्ता के बाद जो रिश्ता बनता है उसको क्या बोलते हैं, जैसे कि लड़का है, ठीक है, तो लड़का दोस्तों के बीच अगर ये रिश्ता बनाया जा रहा है तो उसको बोलेंगे लार, उसको बोलेंगे लार या फिर संगी बोलेंगे, ठीक है। मतलब दो दोस्त हैं तो एक दूसरे को लार या संगी वो कहेंगे अगर सहियारो प्रथा के थ्रू वो गुजरे हैं तो, ठीक है। और इनकी जो पत्नियां होंगी, इनकी जो वाइफ होगी, वो एक दूसरे को लारिन या फिर संगनी बोलेगी। उसी तरह से अगर कोई कुंवारी लड़की है, ओके, कुंवारी लड़की है और इसकी कोई सहेली है, तो ये अगर सहियारो प्रथा में शामिल होकर रिश्ता बनाती है तो इसको क्या बोला जाएगा, गोई या फिर करमटार। ओके, तो ये जो होता है ये हर तीन वर्ष में होता है, धन कटने के बाद होता है। ऑप्शन सी तीन वर्ष।
नेक्स्ट, सहिया चयन समारोह के पश्चात बने मित्र को लड़कों के द्वारा क्या कहा जाता है? ओके, तो या तो लार होगा या फिर संगी होगा, और इनकी जो पत्नियां हैं ये लारिन या फिर संगनी, तो ये आप याद रखेंगे। लेकिन वही कुंवारी लड़की की बात की जाए तो कुंवारी लड़की एक दूसरे को गोई या फिर करमडार बोलेगी। ओके, तो यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा, लड़कों के द्वारा क्या कहा जाता है, ऑप्शन डी हो जाएगा लार। नेक्स्ट है, सहिया चयन समारोह के पश्चात लड़कों की पत्नियां आपस में क्या कहलाती हैं? पत्नियां होगा, पत्नियां। तो आपस में ये अगर यहाँ पर कुंवारी लड़की की बात की जाए तो गोई या फिर करमडार, लेकिन लड़के जो हैं वो एक दूसरे को लार या संगी बोलते हैं और उनकी जो पत्नियां हैं वो लारिन या संगनी कहलाती हैं, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, उरांव जनजाति में ग्राम प्रधान को क्या बोलते हैं? तो ग्राम प्रधान में आप याद रखेंगे कि पाहन और महतो, ठीक है, पाहन और महतो, ये दो जो है इंपॉर्टेंट है, पाहन और महतो। क्लियर। अब देखिए ये जो पाहन है, ये पाहन है पहले उरांव जनजाति के ग्राम में, गांव में जो प्रशासनिक कार्य होता था, जो न्यायिक कार्य होता था, वो पाहन के द्वारा ही किया जाता था। लेकिन अब क्या है, ये धार्मिक प्रधान है और जो प्रशासनिक और न्यायिक कार्य है वो महतो के पास आ गया है, वो जो है महतो के पास आ गया है, ठीक है। प्रशासनिक और न्यायिक कार्य जो है ये महतो के पास आ गया है। तो जो ग्राम प्रधान है, अगर ग्राम प्रधान नॉर्मली बोला जाए तो कहने का अर्थात है प्रशासनिक और न्यायिक, तो यहाँ पर कौन होता है, महतो होता है, ऑप्शन डी। हम लोगों ने संथाल में पढ़ा है कि जो गांव का मालिक होता है वो मांझी होता है, यहाँ पर इसका आंसर ऑप्शन डी महतो हो जाएगा। और गांव का जो पंचायत होता है उसको बोलते हैं पंचोरा, ओके। और गाय गांव की जो पंचायत होती है उसकी जो बैठक होती है वो अखरा में होती है, वो अखरा में होती है, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, उरांव जनजाति में गांव का धार्मिक प्रधान कौन होता है? पहान होता है। पहले ये प्रशासनिक और न्यायिक प्रधान हुआ करता था, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप ऐसा करेंगे, अभी जो है ये धार्मिक प्रधान होता है और जो प्रशासनिक और न्यायिक प्रधान है वो महतो होता है। नेक्स्ट, उरांव जनजाति में गांव के पंचायत को क्या बोलते हैं? देखिए अखड़ा में क्या होता है, कल्चरल इवेंट होता है, कोई भी सार्वजनिक कार्यक्रम है वो यहीं पर ऑर्गेनाइज करवाया जाएगा। सरना में धर्मेश के द्वारा पूजा किया जाता है देवी देवताओं का, ओके। हाथू क्या है, ये हाथू जो है पंचायत है, किसका, संथाल में। हाथू जो है संथाल का जो पंचायत है उसको हाथू बोलते हैं, और जो पंचायत का मेन होता है, हेड होता है, उसको हाथू मुंडा या मुंडा बोलते हैं। लेकिन उरांव जनजाति में गांव का जो पंचायत होता है उसको क्या बोलते हैं, पंचोरा बोलते हैं। और पंचायत की जहां बैठक होती है उसको अखड़ा बोलते हैं। ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, उरांव जनजाति में किस स्थान पर सांस्कृतिक महोत्सव का कार्यक्रम किया जाता है? तो सांस्कृतिक महोत्सव जो होता है या फिर सार्वजनिक कार्यक्रम हो गया, ये कहाँ पर होगा, ये अखड़ा में होगा, ऑप्शन सी। जबकि जो पंचायत है वो क्या कहलाएगा, पंचोरा कहलाएगा, ओके। और सरना क्या हो गया, यहाँ पर पहान के द्वारा पूजा पाठ किया जाता है, इसका आंसर ऑप्शन सी अखड़ा हो जाएगा। नेक्स्ट है, उरांव जनजाति में युवागिरी को क्या बोलते हैं? तो गीती ओड़ा हम लोगों ने पढ़ा संथाल में, जो युवागिरी होता है उसको गीती ओड़ा बोलते हैं, सॉरी गीती ओड़ा मुंडा में बोलते हैं ना।
इसमें संथाल में क्या बोलते हैं, घोटुल बोलते हैं, और उरांव में क्या बोलते हैं, धुमकुड़िया बोलते हैं। युवागृह क्या होता है, ये जो एक घर जैसा होता है, छोटा सा घर जैसा होता है, और ये बैचलर के लिए होता है, ठीक है, ये जो है बैचलर के लिए होता है, और इसमें समाज से संबंधित रीति रिवाज, तौर तरीके, ओके, ये सब सिखाया जाता है। गृहस्थ जीवन कैसे जीना, ये सभी कुछ जो है सिखाया जाता है। मतलब युवा गृह में किसी भी बच्चे को या बच्ची को जो है कंप्लीटली जो है सामाजिक रूप से कैसे जो है समर्थ्य होना है, सामर्थ्य होना है हर चीज़ों में, वो बताया जाता है, वो सिखाया जाता है। ओके, अब क्या है कि नाम अलग अलग है। उरांव में क्या बोलते हैं, धुमकुड़िया बोलते हैं। ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, उरांव जनजाति के युवा गृह में प्रवेश के लिए न्यूनतम उम्र कितना निर्धारित किया जाता है? तो जो युवा गृह होता है इसमें कम से कम 10 से 12 वर्ष होना चाहिए, 10 से 12 वर्ष होना चाहिए। ओके, अब क्या है कि ये जो एंट्री होती है ये तीन तरह का एंट्री होता है, ठीक है। अगर पहली बार हो रहा है तो पास से पहली पास से पूना, ओके, पूना जोखर, ठीक है, पूना जोखर। और अगर वो तीन साल बिता चुका है, ये तीन साल के लिए एडमिशन होता है, ठीक ना, जैसे कि 10 से 12 वर्ष में एडमिशन हुआ तो इसको बोलते हैं, जो मेंबर आएगा मेंबर को बोलते हैं पूना जोखर। ओके, अब सपोज ये तीन साल बिता चुका है, अब तीन साल के बाद फिर से एडमिशन का प्रोसेस होगा। ओके, फिर से उसको बोलते हैं दीक्षांत समारोह बोलते हैं जो होता है। सो अब प्रोसेस फिर से होगा तो इसको फिर से एडमिशन लेना होगा, पूना जोखर जो थे इसको फिर से एडमिशन लेना होगा। और ये अब क्या कहलाएंगे, ये कहलाएंगे मांझ जोखर, ये मांझ जोखर कहलाएंगे। ओके, ये चीज हो गया। और इसके बाद मांझ जोखर भी इन्होंने पूरा बिता लिया तीन साल। अब फिर अगले तीन साल में जो एडमिशन प्रोसेस है ये रहना चाहते हैं, तो इसमें क्या है, अन्य वाला कैटेगरी आ गया। अब जो अन्य वाला है ये कहाँ जाएगा, इसका तो कोई ठिकाना नहीं है, तो कहाँ जाएगा, तो कोहा जोकर। ओके, कोहा जोकर, जोखर, जोखर मतलब होता है बैचलर। ओके, तो ये अन्य वाला कैटेगरी हो गया। ध्यान रखिएगा ये जो अन्य वाला कैटेगरी है, अन्य वाला कैटेगरी ये लास्ट है, है ना, लास्ट है। और इसके बाद अगर इसमें रहते हुए अगर विवाह हो गया तो फिर सदस्यता अपने आप खत्म हो जाएगी। इवन किसी भी मेंबर का अगर विवाह हो जाता है तो सदस्यता अपने आप खत्म हो जाएगी। ओके, ये चीज आपको ध्यान देना, ये तीन तरह का मेंबर होता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, न्यूनतम उम्र कितना निर्धारित है, तो 10 से 12, यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा 10 वर्ष। नेक्स्ट है, धुमकुड़िया में कितने वर्ष के अंतराल पर प्रवेश दिया जाता है, हर तीन वर्ष में होता है। और दीक्षांत समारोह का आयोजन किया जाता है, दीक्षांत समारोह का आयोजन किया जाता है। तीन तरह के मेंबर होते हैं, पूना जोखर, मांझ जोखर और कोहा जोखर। नया, पुराना और बहुत पुराना या फिर अन्य वाला कैटेगरी हो गया, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, धुमकुड़िया में प्रवेश करने वाले नए सदस्य को क्या कहा जाता है, तो नया है, पहली बार आ रहा है तो पूना जोखर। ओके, बीच वाला है मतलब तीन साल बिता चुका है तो मांझ जोकर, और जो अन्य वाला वो लोगों को कहाँ जाना है पता नहीं है, तो कहाँ जाना है तो कोहा जोकर हो गया। इसका आंसर ऑप्शन ए पूना जोकर हो जाएगा। नेक्स्ट है, धुमकुड़िया में युवकों के लिए स्थापित व्यवस्था को क्या कहते हैं? तो धुमकुड़िया, देखिए धुमकुड़िया जो है ये अलग अलग है, मतलब बॉय के लिए अलग है और गर्ल के लिए अलग है, बैचलर दोनों होना चाहिए, दोनों के लिए अलग अलग है। तो बॉय जो है लड़कों के लिए जो व्यवस्था उसको बोलते हैं जोंक एड़प्पा, जोंक एड़प्पा, और जो गर्ल के लिए व्यवस्था है इसको बोलते हैं पेल एड़प्पा। ओके, ये धुमकुड़िया का नाम है, ये क्या है? धुमकुड़िया का नाम है, ठीक है। अब यहां पर देखिए ये जो जोंक एड़प्पा है तो इसमें ये सदस्य में ही कोई किसी एक को मुखिया बना दिया जाता है, इसका हेड बना दिया जाता है, और उसको बोलते हैं धांगर, या तो धांगर बोलेंगे या महतो बोलेंगे। और इसका जो असिस्टेंट होता है, इसका जो असिस्टेंट होता है इसको बोलते हैं कोतवार। क्या बोलते हैं इसको? कोतवार बोलते हैं। ओके, पेल एड़प्पा जो है, पेल एड़प्पा का जो केयर टेकर है वो महिला को रखा जाता है, और इसमें विधवा महिला या जो एक्सपर्ट है जिनको समाज के तौर तरीके के बारे में जानकारी है उनको रखा जाता है, और उनको क्या बोला जाता है? उनको बोला जाता है बड़की धांगरीन, बड़की धांगरीन। ओके, तो यहाँ पर क्या कहा गया था क्वेश्चन में, धुमकुड़िया में युवकों के लिए स्थापित व्यवस्था को क्या कहते हैं? तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा, ये युवकों के लिए है ना, तो जोंक अड़प्पा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? जोंक अड़प्पा। अगला क्वेश्चन है, धुमकुड़िया में युवतियों के लिए स्थापित व्यवस्था को, जोंक अड़प्पा हो गया पुरुषों के लिए, लड़कों के लिए, और पेल अड़प्पा क्या हो जाएगा? लड़कियों के लिए। लेकिन पेल पेल अड़प्पा का जो केयर टेकर है वो जिस महिला को रखा जाता है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं बड़की धांगरीन। और जो जोंक अड़प्पा है, जोंक अड़प्पा का जो केयर टेकर है उसको या तो बोलेंगे धांगर या फिर महतो, ठीक है। और जो धांगर कुड़िया है, ये धांगर कुड़िया जो है ये जोंक एड़प्पा का ही दूसरा नाम है, जोंक एड़प्पा का ही दूसरा नाम है। इसका आंसर ऑप्शन डी बड़की धांगरीन। नेक्स्ट है, उरांव जनजाति में पुरुषों के द्वारा पहने जाने वाले वस्त्र को क्या कहते हैं? ये वस्त्र वस्त्र आभूषण अभी नहीं पढ़ाया गया है, अलग चैप्टर में ये पढ़ाया जाएगा। फिलहाल आप याद रखिए कि जो किरैया होता है, किरैया ये पुरुषों के द्वारा पहना जाता है और खनरिया जो होता है ये महिलाओं के द्वारा पहना जाता है। ओके, ठीक है। और ये जो खनरिया होता है, खनरिया को ही परैया बोलते हैं, खनरिया को ही परैया बोलते हैं। इसका आंसर ऑप्शन ए करैया हो जाएगा। नेक्स्ट, इनमें से कौन सा नृत्य उरांव जनजाति में प्रमुख माना जाता है? ओके, प्रमुख माना जाता है, तो ये क्या हो जाएगा? ये जदुर हो जाएगा। नृत्य भी नहीं पढ़ाया गया, वो सब अलग से पढ़ाया जाएगा, पहले हम लोग ट्राइब कंप्लीट कर लेंगे। ऑप्शन बी जदुर नृत्य। नेक्स्ट है, उरांव जनजाति में दौराहा सेंद्रा कब मनाते हैं, कब करते हैं? तो सेंद्रा क्या होता है? ये शिकार होता है, अलग अलग समय में अलग अलग जो शिकार किया जाता है उसके अकॉर्डिंग उसका नाम है। जैसे फागुन सेंद्रा, फागु सेंद्रा है ना, ये फागुन के समय किया जाएगा, अलग अलग नाम है। लेकिन अगर कोई ओकेजन पे, मतलब कोई पर्टिकुलर टाइम नहीं है, जब मन किया चल दिया गया है ना, तो वैसे अनौपचारिक सेंद्रा को क्या बोलते हैं? दौराहा सेंद्रा बोलते हैं। यहाँ पर इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ओके, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, उरांव जनजाति में सरहुल पर्व को क्या बोलते हैं? सरहुल पर्व जो है प्रकृति फूलों का त्योहार है, जो कि चैत माह में शुक्ल पक्ष, शुक्ल पक्ष और तृतीया को मनाया जाता है। ये आप याद रखेंगे। अलग अलग नाम है, जैसे कि मुंडा में सरहुली बोला जाता है, संथाल में बा पर्व बोला जाता है, उरांव में खद्दी बोला जाता है। ओके, ऑप्शन सी हो जाएगा। ये जो बाहा है ये संथाल में होली के समरूप एक त्योहार है जो कि शुद्ध जल से खेला जाता है। ओके, ऑप्शन सी खद्दी हो गया। नेक्स्ट, उरांव जनजाति में पसरी का संबंध किससे है? तो पसरी क्या है, जैसे कि एक व्यक्ति है, ओके, इसके पास खेत है लेकिन इसके पास बैल नहीं है। ओके, एक व्यक्ति है, इसके पास खेत भी है और इसके पास बैल भी है, लेकिन इसको जो है खेत जोतना नहीं आता है। तो क्या होगा कि ये जो व्यक्ति है इसके पास जाएगा और बोलेगा कि बैल जो है आप मुझे दे दीजिए, मैं अपने खेत को जोतूंगा और बदले में जो आपने मुझे बैल दिया, बदले में मैं आपको पैसे नहीं दूंगा, बदले में क्या करूंगा कि आपका जो खेत है उसको भी जोत दूंगा, है ना। तो ये जो एक्सचेंज आप देख रहे हैं इसी को बोलते हैं पसरी, और ये इसी के लिए कृषि हल के लिए ही इस्तेमाल में लाया जाता था। मेहनत का ये विनिमय है। ऑप्शन सी मेहनत का क्या है, ये विनिमय है। ओके, उरांव जनजाति में प्रमुख देवता कौन होते हैं? सिंगबोंगा हम लोगों ने देखा है कि ये संथाल में होते हैं, मुंडा में होते हैं, ज्यादातर में सिंगबोंगा ही मिलेंगे। लेकिन उरांव की बात की जाए तो उरांव में धर्मेश जो है ये प्रमुख देवता है। ओके, ऑप्शन बी धर्मेश हो जाएगा। नेक्स्ट, उरांव जनजाति में ग्राम देवता किन्हें कहा जाता है? जो ग्राम देवता होते हैं ये किन्हें कहा जाता है? तो यहां पर देखिए धर्मेश जो है ये सूर्य के समान है, इनको ठाकुर देव भी बोला जाता है, इनको धर्मी या ठाकुर देव भी बोला जाता है। ओके, ठाकुर सॉरी ठाकुर देव नहीं बोलते हैं, ठाकुर देव सिंहबोंगा को बोलते हैं जब संथाल की बात होती है। और यहाँ पर जो ठाकुर देव होता है वो ग्राम देवता होता है। ओके, ऑप्शन डी ठाकुर देव जो होता है वो ग्राम देव ग्राम देव देवता होता है, ठीक है। और धर्मेश ये मुख्य देवता हो गया, ये क्या हो गया, मुख्य देवता। मरांग बुरु जो है ये क्या है, ये पहाड़ देवता है। ओके, जो कि संथाल में दूसरे प्रमुख देवता हैं। इसका आंसर ऑप्शन डी ठाकुर देव हो जाएगा, ग्राम देवता। नेक्स्ट, गांव के कल्याण के लिए कौन सी पूजा की जाती है? गांव के कल्याण के लिए गौरैया पूजा किया जाता है। गांव के कल्याण के लिए गौरैया पूजा किया जाता है, जबकि रोपनी के समय भेलवा पूजा किया जाता है। ऑप्शन डी, ये जो सोहराय है ये पशुओं की पूजा है, कार्तिक महीने में अमावस्या के समय मतलब दीपावली में ये मनाया जाता है। ओके, ऑप्शन डी हो जाएगा। खद्दी क्या है? खद्दी सरहुल है और ये चैत माह के शुक्ल पक्ष के तृतीया को मनाया जाता है। इसके बाद है उरांव जनजाति में पूर्वजों की आत्मा के निवास स्थान को क्या कहा जाता है? यहाँ ध्यान दीजिए, जो अखड़ा है यहाँ पर क्या होता है, कल्चरल इवेंट होता है। ओके, सांस्कृतिक कार्यक्रम या फिर कोई भी सार्वजनिक कार्यक्रम है वो यहाँ पर ऑर्गेनाइज करवाया जाएगा। सासान, शासन या ससान, ये जो होता है यहाँ पर पूर्वजों की आत्मा का निवास होता है, यहाँ पर मृतकों को दफनाया जाता है। ओके, सरना में जो धार्मिक प्रधान है पाहन, उनके द्वारा पूजा किया जाता है। पंचोरा जो होता है ये पंचायत होता है। ओके, तो ये शासन या ससान कहलाता है। ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है, उरांव जनजाति में किसी की मृत्यु के पश्चात आत्मा का मिलन जब पूर्वजों की आत्मा से होती है तो इसे क्या कहा जाता है? ध्यान दीजिएगा, अगर फसल बो दिया गया, ये मैंने बताया था कंसेप्चुअली, जो मैंने पढ़ाया था कंसेप्चुअल क्लास में, फसल अगर बो दिया गया है, ओके, इस समय से लेकर कटनी तक, मतलब कटनी नहीं हुआ है, इसके बीच किसी की मृत्यु होती है तो दफना तो दिया जाएगा, लेकिन दाह संस्कार का जो प्रोसेस है वो पूरा नहीं किया जाएगा। कटनी के बाद एक साथ एक गोत्र के जितने लोगों की मृत्यु हुई है उसका दाह संस्कार एक साथ किया जाएगा। और दाह संस्कार के लिए क्या होता है, या तो जहां पर बॉडी को दफनाया गया है वहां से कुछ अवशेष लिए जाते हैं, या फिर उसी समय जब दफनाया गया था तो उसी समय कुछ अवशेष जो है या कोई चिन्ह हो गया वो अलग करके रख लिया जाता है। ठीक है, अब कटने के बाद क्या होता है, दाह संस्कार होता है। तो दाह संस्कार पहले क्या होता था, जो अस्थि है अस्थि को निकाला जाता था। ओके, उसके बाद दाह संस्कार में क्या होता था कि नदी में जो है हड्डियों को निक्षेपित कर दिया जाता था, और इस नदी को क्या बोलते हैं, गोत्र खुंदी या फिर कुद्दी, क्योंकि एक गोत्र के सभी लोगों के अस्थियों का निक्षेपण एक साथ होता रहा, हो रहा है। ठीक है, ये आपको ध्यान देना है। तो ये जो हड्डियों का, ये जो अस्थियों का निक्षेपण किया जा रहा है, इसी को बोलते हैं हड़ बोरा संस्कार। इसी को कहीं कहीं कोहबेंजा कह देते हैं। और इसमें क्या होता है, पूर्वजों की आत्मा का मिलन मृतक के आत्मा से होती है, तो इस प्रोसेस को कोहबोंजा भी बोलते हैं। मतलब जिस प्रोसेस से आत्माओं का मिलन हो रहा है उसको कोहबेंजा भी बोलते हैं। क्लियर। तो यहाँ पर क्या बोला जा रहा था, आत्मा का मिलन जब पूर्वजों की आत्मा से होती है तो इसे क्या बोलते हैं, इसे कोहबेंजा बोलते हैं। ओके, तो हड़बोरा और कोहबेंजा एक ही है, लेकिन स्पेसिफिकली अगर आपसे पूछा जाए कि जो आत्माओं का मिलन हो रहा है तो वो कोहबेंजा कहलाएगा। ठीक है, और जो प्रोसेस है, जो अस्थियों का निक्षेपण नदियों में किया जा रहा है, एक गोत्र के सभी मृतकों के अस्थि का निक्षेपण नदी में हो रहा है, तो उस प्रोसेस को हड़बोरा कहते हैं, नदी को गोत्र खुंदी बोलते हैं। ओके, ऑप्शन सी हो जाएगा कोहबेंजा। नेक्स्ट, उरांव जनजाति में जादू टोना करने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं, तो इसमें माटी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, माटी कहा जाता है। ओके, जब वही चीज आप देखेंगे मुंडा जनजाति में तो देवड़ा बोला जाता है। ओके, ऑप्शन बी हो गया। नेक्स्ट, धुमकुड़िया के अधिकारियों को चुनने या बदलने के लिए किस समारोह का आयोजन किया जाता है? देखिए, हम लोगों ने क्या देखा कि उसको, उसके जो सदस्य हैं उसको चेंज करने के लिए तीन वर्ष में क्या होता है, दीक्षांत समारोह होता है, तीन तरह के सदस्य आते हैं। जो अधिकारी हैं उसको भी चेंज किया जाता है हर तीन साल में, और इसके लिए मुखिया हंडी का आयोजन किया जाता है। ओके, ऑप्शन सी। नेक्स्ट, दीक्षांत समारोह या दीक्षा समारोह बोलते हैं।
जिसमें सदस्य आते हैं, नए नए सदस्य। ओके, इसके बाद उरांव जनजाति में डिहवार जो होता है ये किस तरह के देवता हैं? तो ये सीमांत देवता, गांव के अंत में जो बॉर्डर होता है, ठीक है, तो बॉर्डर की ये रखवाली करते हैं, किसी दूसरे नेगेटिव एनर्जी, नकारात्मक चीजों को प्रवेश होने से रोकते हैं। तो ये जो डिहवार हैं ये क्या होते हैं? ये सीमांत देवता होते हैं। ग्राम देवता जो होते हैं ये ठाकुर देव होते हैं। पहाड़ देवता जो होते हैं ये मरांगबुरु होते हैं। ओके, और कुल देवता जो होते हैं ये पूर्वज आत्मा होते हैं। इसका आंसर ऑप्शन सी सीमांत देवता। नेक्स्ट, उरांव जनजाति के द्वारा जंगलों को साफ करके जिस भूमि को कृषि या रहने लायक बनाया गया उसको भूइहर भूमि कहा गया। और सबसे पहले जो लोग यहाँ पर रहे उनको भूइहर बोला गया। बाद में जो लोग आए उनके वंशज के अलावा जो लोग उस क्षेत्र में रहने आए उसको क्या बोला गया? रैयत बोला गया या फिर जेठ रैयत बोला गया। ओके, ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, धुमकुड़िया के जोंक एड़प्पा के मुखिया को क्या बोलते हैं? जोंक एड़प्पा क्या है? ये जो है ये पुरुषों के लिए धुमकुड़िया है, पुरुषों के लिए युवागिरी है, और इसको जोंक एड़प्पा बोलते हैं या फिर इसको क्या बोलते हैं? इसको धांगड़ कुड़िया बोलते हैं। और इसका जो मुखिया होता है जोंक एड़प्पा, जोंक एड़प्पा का जो मुखिया होता है इसको बोलते हैं धांगड़ कुड़िया, और इसका जो मुखिया होता है इसको बोलते हैं धांगर, ठीक ना, इसको बोलते हैं धांगर या फिर महतो। इसका जो असिस्टेंट होता है वो कोतवार कहलाता है। तो धांगर कुड़िया क्या हो गया? युवागिरी हो गया। इसके चीफ को बोलते हैं धांगर या महतो, ऑप्शन सी। और जो बड़की धांगरीन है ये पेल अड़प्पा मतलब महिलाओं के लिए, लड़कियों के लिए जो युवागिरी है उसके हेड को बोलते हैं। इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। ओके, तो ये 34 एमसीक्यू था उरांव जनजाति कंप्लीट। अब ये क्या है, देखिए अभी क्या हो रहा है कि कंसेप्चुअली क्लास लिया जा रहा है। ओके, जो पेड क्लासेस चल रहा है, ये जो आप देख रहे हैं पेड क्लास, तो पेड क्लास में क्या है कि कंसेप्चुअली क्लास हो रहा है और उसी के हिसाब से क्वेश्चन आप यहाँ पर सॉल्व कर पा रहे होंगे, है ना। तो काफी अच्छा फील हो रहा होगा, मतलब सब कुछ आप रिकॉल कर पा रहे होंगे, याद हो पा रहा होगा। तो ये पूरा का पूरा Jharkhand GS हम लोग इसी तरह से कंप्लीट करने वाले हैं। आपको कंसेप्चुअली जो है एप्लीकेशन में पढ़ाया जाएगा और जो लोग कंसेप्चुअल क्लास लेने में सक्षम नहीं है, जो इनरोल नहीं कर पा रहे हैं, तो उनके लिए ही ये जो 10,000 प्लस एमसीक्यू है उनके लिए ही मैंने स्टार्ट किया है। तो कम से कम आप जो है इसका फ़ायदा उठाइए। बहुत सारे क्वेश्चंस आप करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर नाम का 10,000 प्लस एमसीक्यू है, अगर आप एक्सप्लेनेशन देखेंगे तो बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा। ओके, तो इसी तरह से ये सीरीज चलता रहेगा। क्लियर? चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you for watching Jharkhand Pariksha.